सुजानगट सूचना में आपका स्वागत है सुजानगट के चांदबास महले में मेगा हाईवे के पास इस्तित एक नोरे में गुरुवार सुबह एक नवजाद जिन्दा मिली है शिशू के रोने की आवाज सुनकर ताराचन और रोशन किची नामक यूग ने उसे देखा और वहां से लेकर उसे राज किये बगड़िया अस्पताल पहुँचे जहां चिकित्सकों ने नवजाद का इलाज सुरू किया फिल्हाल नवजाद बच्ची की हालत अब कत्रे से बाहर है वहीं सियाई दरजान आमने बताया कि पुलिस अपने सुत्रों से इस बच्ची के माता-पिता का पता लगाने में जुटी हुई है फिल्हाल आम लोग इन दोनों योकों का धन्यवाद करते नहीं ठक रहे हैं जिन्होंने समय रहते इस नवजाद बच्ची को राज किये बगडिया अस्पताल पहुँचा हिया तो बने रहे ताजा कपरों से अपडेट लेने के लिए सुदान गर्ड सुट रहे था अधिया जाओ ए आपसे सब्सक्राइब करें अधिया तो बच्ची मिली तो नरंदर जी नाम है उनको फोन किया था तो नरंदर जी ने मेरा को बताया था कि आप रुको वहां पर नहीं गाड़ी वहीं पर देखा हूं तो नरंदर जी वह में बोला था गाड़ी आप वहां मत बेजिए आप ऑस्पिटल में बेख दीजिए इतनी देर में बच्ची को कुछ हो सकता है इससे अचाय हम ऑस्पिटल लेकर पूलते हैं आप घड़े में ही बेख भाटे आप आप ऑस्पिटल लेके आगे फिर में औ और अपिला के मैं नबर सब्सक्राइब करें